ग्राफ्टिंग का सबसे बेसिक चीज़, बेसिक रूल ये है कि आपका जो सीडलिंग है, जैसे रूट स्टॉक का और ये साइन का है, ये दोनों भाग इतना हेल्दी होना चाहिए कि जब हम एक बार काट कर इसे ग्राफ्ट कर देते हैं तो सात दिन में जो सायन और रूट स्टॉक के जुड़ने की प्रक्रिया होती है, उसके बाद हार्डनिंग बहुत ही आसानी से हो जाए। ये तभी संभव है जब आपका ये रूट स्टॉक वाला पोर्शन और ये साइन वाला पोर्शन हेल्दी हो। इसके लिए आपको ज़रूरी है कि बेसिक चीज़ों को ध्यान दे करके ये अपना रूट स्टॉक और साइन को सही तरीके से ग्रोथ देने की कोशिश करें। जैसे यहाँ देख सकते हैं, इसमें सभी जो अपना रूट स्टॉक और साइन है वो काफ़ी हेल्दी है। इसी वजह से हीलिंग चैम्बर में सात दिन रहने के बाद जब बाहर भी निकाला गया तो इसमें हार्डनिंग में ज़्यादा समस्या नहीं आया। जैसे ये भी देख सकते हैं, यहाँ पे जितना ही पौधा आपको दिख रहा है सभी ग्राफ्टिंग के बाद में हीलिंग चैम्बर में रखने के बाद में ये अभी जो है हार्डनिंग चैम्बर में रखा हुआ है और लगभग पूरी तरह से ये हार्ड भी हो चुका है। हार्ड होने का फास्ट रेट है इसका, क्योंकि जैसे कि मैं बता रहा हूँ, ये जो अपना रूट स्टॉक वाला भाग है और साइन वाला भाग है, ये हमें अच्छे तरीके से तैयार करना है। कुछ इस तरीके से। ये आपको वीडियो में भले ही पतला लग रहा हो, पर ये काफ़ी मोटा है, ये अपना रूट स्टॉक वाला भाग और ये साइन वाला भाग। तो इस तरह से इस चीज़ को जब हम फॉलो करते हैं तो हमारा पौधा आसानी से ग्राफ्टिंग के बाद में हार्ड हो जाता है। जब हीलिंग चैम्बर में जब हीलिंग चैम्बर से निकाल के हार्डनिंग चैम्बर में रखते हैं तब।